Hello everyone, welcome to wifistudy which is a part of Unacademy group. दोस्तों आज की इस क्विज वीडियो में हम देखने वाले हैं जीके के कुछ और मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। दोस्तों ये पार्ट नंबर नाइन है, तो ये भी आप याद रखिएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है, सीरीज़ पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर किया करें और अपने सभी दोस्तों के साथ में ग्रुप में शेयर किया करें। देखिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है आप सभी के लिए। अभी रेलवे कैटेगरी में दोस्तों प्राइस हाइक होने वाले हैं, तो जितने भी स्टूडेंट अभी तक सब्सक्रिप्शन ज्वाइन नहीं किए हैं फटाफट ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि एग्ज़ाम भी आने वाले हैं, तो बहुत ही बेनिफिशियल रहेगा आपके लिए। प्राइस हाइक होने से पहले ज्वाइन कर लेंगे। और कोड आपको क्या यूज करना है दोस्तों, study ten, S T U D Y one zero without any space आपको कोड अप्लाई करना है। SSC से लेके यूपीएससी तक कोई भी कैटेगरी में आप सब्सक्रिप्शन ज्वाइन कर सकते हैं, चाहे इसमें बैंक हो, रेलवे हो या फिर कोई भी अदर कैटेगरी हो, ठीक है। और जैसे आप सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करते हैं तो अनअकैडमी प्लस के सारे बेनिफिट आपको मिल जाते हैं, ठीक है गाइस। और एक और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, मेरी दो स्पेशल क्लासेस चल रही है अनअकैडमी स्पेशल क्लासेस, जो कि एक ढाई बजे होती है और एक रात के ग्यारह बजे होती है। अगर आप ये क्लासेस देखना चाहते हैं तो मेरी प्रोफाइल को फॉलो कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर मेरा नाम सर्च कर लेना अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे जाके Saurabh Malik, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। तो आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या पोषण कैल्शियम का एक अच्छा स्रोत नहीं है? तो प्लीज़ इसको करेक्ट कर लेना, यहाँ पे नोट रहेगा, ठीक है, अच्छा सोर्स नहीं है। तो इन चारों में से एक ऐसा है दोस्तों जो कैल्शियम का अच्छा सोर्स नहीं है, वह आपका राइस हो जाएगा, यानी कि चावल। तो पहले क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस यौगिक समूह को एक सहायक आहार का कारण कहा जाता है? तो सहायक आहार का कारण किसे कहा जाता है, जल्दी से बताइए मेरे प्यारे दोस्तों। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाने वाला है बिल्कुल सही, विटामिन, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा डी राइट आंसर। काफ़ी सारे स्टूडेंट ने ये आंसर लगा दिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, खालिस्तान में परिवर्तन के कारण मार्बल का निर्माण होता है, marble are form due to change in. तो जल्दी से बताइए। देखिए मार्बल का जो फॉर्म होता है, यानी कि मार्बल का जो निर्माण होता है वो होता है चूना पत्थर में चेंज करने के कारण, यानी कि ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, बी राइट आंसर हो जाएगा। और काफ़ी सारे स्टूडेंट ने ये आंसर लगाया भी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। पांचवा क्वेश्चन है, सत्यार्थ प्रकाशन किसके द्वारा लिखी गई है? सत्यार्थी प्रकाशन इज ऑथर्ड बाय, तो ये लिखी गई दोस्तों स्वामी दयानंद सरस्वती जी के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। ऑलराइट, चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं।
छठा क्वेश्चन है आपका, श्री दीनानाथ बत्रा ने किस क्षेत्र में सबसे अधिक योगदान दिया? तो मेरे प्यारे दोस्तों जल्दी से आंसर बताइए, काफ़ी बढ़िया क्वेश्चन है ये भी। और इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वह आपका हो जाएगा शिक्षा, एजुकेशन के क्षेत्र में, यानी कि D is the right answer, ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट, सातवां क्वेश्चन है, ब्रह्म सरोवर तीर्थस्थल कहाँ स्थित है? तो ये कहाँ पर स्थित है दोस्तों? बिल्कुल सही है, ये स्थित है कुरुक्षेत्र में, यानी कि सॉरी सी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आता है, गतिशील रूपांतर किसके कारण होता है? जल्दी बताइए भाई। बिल्कुल सही दोस्तों, गतिशील जो रूपांतर है वो किसके कारण होता है? High pressure and high temperature, यानी कि डी यहाँ पे आपका क्या होगा, करेक्ट आंसर होने वाला है इस क्वेश्चन का। ठीक है, और आज की क्विज में आप कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पाते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बता के जाना, और जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है तो इन क्वेश्चंस के लिए लाइक जरूर कर दीजिए। और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यूरिया रक्त से कहाँ अलग होता है दोस्तों? यूरिया रक्त से कहाँ अलग होता है? मेरे प्यारे दोस्तों गुर्दे में, यानी कि किडनी में। इस क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाने वाला है। नेक्स्ट आता है, शिलालेख के अध्ययन को किस रूप में जाना जाता है? शिलालेख के अध्ययन को किस रूप में जाना जाता है? तो ये जाना जाता है मेरे प्यारे दोस्तों एपिग्राफी के रूप में, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन बी होने वाला है। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट ने यही आंसर लगाया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनेकांतवाद निम्नलिखित में से किसका एक मुख्य सिद्धांत और दर्शन है? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वह हो जाएगा किस धर्म का दोस्तों? अरे वाह, बिल्कुल सही है, आ, जैन धर्म का, जैनिज्म इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। वेरी गुड। देखिए हर एक क्वेश्चन का आंसर ऐसे ही करना है जैसे आप कमेंट बॉक्स में कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, लोचदार ऊतक द्वारा हड्डियों को एक साथ रखे जाने को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं मेरे प्यारे दोस्तों? लिगामेंट्स कहते हैं। वेरी गुड। ठीक है, क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमा दिया, बाकी वही चीज है जो डायरेक्ट भी पूछी जा सकती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, किस साल भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली कर दी गई थी?
किस साल भारत की जो राजधानी है दोस्तों वो कलकत्ता से दिल्ली कर दी गई थी? और इस क्वेश्चन का मैं यहाँ पे अगर बात करूँ, सही आंसर हो जाएगा दोस्तों 1911। मुझे लगता है कि काफ़ी सारे स्टूडेंट ने सही किया है, जिन्होंने भी सही किया है प्लीज़ लाइक जरूर कर दीजिएगा भाई। Next question and next question मेरे प्यारे दोस्तों क्या है? हड्डियों और दांतों के गठन के लिए निम्नलिखित में से क्या आवश्यक है? हड्डियों और दांतों के गठन के लिए दोस्तों निम्नलिखित में से क्या आवश्यक है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा कैल्शियम एंड फास्फोरस, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा डी राइट आंसर। ठीक है, कैल्शियम एंड फास्फोरस। अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत ही बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन करा रहा हूं दोस्तों, सेशन बहुत ही जबरदस्त है। 20 क्वेश्चन आपको मुश्किल से 10 मिनट भी नहीं लगती है। जैनों द्वारा पहले तीर्थंकर के रूप में किसे माना जाता है? तो जैनों द्वारा पहले तीर्थंकर के रूप में किसे माना जाता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए। अरे वाह, क्या बात है दोस्तों, ऋषभ देव इस क्वेश्चन का राइट आंसर। मुझे लगता है कि आप भी यही आंसर लगा रहे होंगे, तो ऋषभ देव इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मध्ययुगीय भारत की पहली महिला शासक कौन थी? मध्ययुगीय भारत की पहली महिला शासक कौन थी दोस्तों? बिल्कुल सही है, ये आप सभी को पता ही होगा, रजिया सुल्तान, यानी कि ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सहिष्णुता की कमी से संबंधित हार्मोन कौन सा है? तो ये आपका कौन सा हो जाएगा? बिल्कुल सही है, एब्सिटिक एसिड, यानी कि हो जाएगा ए राइट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट आता है आपका, सिपाही विद्रोह के दौरान भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? Was the governor general of India during the sepoy mutiny, यानी कि इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या होगा? बिल्कुल सही है, लॉर्ड कनिंग, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा। सिपाही विद्रोह के दौरान भारत के गवर्नर जनरल कौन थे दोस्तों? Lord Canning. नेक्स्ट आता है, पशु जो फेरोमोन का उपयोग करने के लिए जाने जाते हैं वह खालिस्तान है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा चींटी, यानी कि आंट्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाने वाला है।
नेक्स्ट आता है लिंगायत आंदोलन की स्थापना किसने की? वो फाउंडेड दी लिंगायत मूवमेंट। तो लिंगायत आंदोलन की दोस्तों जो स्थापना है वो की थी बसवा ने, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए रहने वाला है दोस्तों। ठीक है, और आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है एस्ट्रोजन का उत्पादन किसके द्वारा किया जाता है? शायद एक क्वेश्चन बीच में मिस हो गया था इसलिए मैं ये भी करा रहा हूँ एक एक्स्ट्रा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा एस्ट्रोजन का उत्पादन किसके द्वारा किया जाता है? फली, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा बी राइट आंसर। तो आप जल्दी से बताइए अभी तक कितने क्वेश्चंस के आंसर आप सही कर चुके हैं, और अगर आप ये वीडियो पूरी एक घंटे वाली देख रहे हैं तो आप इसको आगे कंटिन्यू कर सकते हैं। अगर 20 मिनट वाली है तो यहीं पे अपना स्कोर बता के लाइक ज़रूर कर देना भाई। चलिए
दोस्तों, सबसे पहले तो आप मुझे ये बताइए कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन रखिए ताकि वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, अपना ख्याल रखिए। और किसी को भी Unacademy पर सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करना है तो ये कोड आप यूज कर सकते हैं, study ten without any space. चलिए भाई, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye bye, take care everyone.